तो इसमें कहीं न कहीं माननीय मुख्यमंत्री जी दोषी हैं। हम लोग समझते हैं कि मुख्यमंत्री जी को upendra kushwaha जैसे लोगों से कोई मदद नहीं मिला। नीतीश बाबू ने एक फर्स्ट टर्मर एमएलए को विधायक दल का नेता बना दिया, वहीं से वो पागल हो गए। सवाल है गठबंधन धर्म में मुख्य मुख्यमंत्री अगर देना होगा तो राष्ट्रीय जनता के दल के बाद हम लोगों का हक बनता था कि वो मंत्रिमंडल में स्थान चाहते थे ताकि उनको सुख सुविधा से लैस पद चाहिए, इस पद में उनको मज़ा नहीं आ रहा है, इसीलिए वो छटपटा रहे हैं। और कहाँ है उनका वजूद जनता दल यू में जो कमजोर कर देंगे जनता दल यू को या महागठबंधन को।
नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अविनाश। इस वक्त हमारे साथ कांग्रेस के MLC Sameer Singh हैं। समीर जी, आप लोग भारत जोड़ो यात्रा राहुल जी कर रहे हैं पूरे देश में, उसके बाद आप लोग अभी हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा का शुरुआत किया है, क्या उद्देश्य है?
देखिए, <clears throat> पूरे देश में जो भारतीय जनता पार्टी के शासन के दौरान नरेंद्र मोदी जी एक माहौल जो आपसी समरसता का था उसको उन्होंने पूरी तरह बिगाड़ने का काम किया। सत्ता में आने के लिए हिंदू मुसलमान जो हम लोगों के देश का खूबसूरती था, भाईचारे का संबंध था, वो सत्ता में आने के लिए उन्होंने इसको बिगाड़ा। और हम समझते हैं कि जो देश की गरिमा थी उसको बड़ी हानि हो गई। राहुल गांधी जी कांग्रेस पार्टी का हमेशा यही सोच रहा है कि भारतवर्ष में सभी जाति और धर्म को एक समान जीने का हक है और सभी ने मिल करके इस देश की आज़ादी दिलाई थी। उसमें कोई ये नहीं था कि कोई खास धर्म के लोग ही आज़ादी की लड़ाई में शामिल थे, बल्कि हिंदू मुसलमान सभी मिल करके इस देश को आज़ादी दिलाने में सक्रिय योगदान किए थे। तो राहुल गांधी जी ने इस देश की बिगड़ती हालात को एक बार फिर से भाईचारे के माहौल में बदलने के उद्देश्य से ही उन्होंने संकल्प लिया कि हम देश को जोड़ने का काम करेंगे, समाज को जोड़ने का काम करेंगे। और उन्होंने साढ़े तीन हज़ार किलोमीटर चलने का जो संकल्प लिया, तो इसका मूल उद्देश्य यही था कि हम पूरे देश में जो बिखराव हो रहा है, जो जाति और धर्म के नाम पर लोग अलग हो रहे हैं, इसको फिर से लौटावें, लोगों को जोड़ें। और उन्होंने देश जोड़ने का जो संकल्प था वो तीस तारीख को जम्मू कश्मीर में एक समारोह में वो एक तरह से उनका जो उद्देश्य था सफल होता नज़र आ रहा है। और उसके बाद व्यक्ति व्यक्ति में एक भाईचारे का संबंध हो, हाथ से हाथ मिले, भाई से भाई जुड़े, इसके लिए उसी कार्यक्रम को सपोर्ट देने के लिए, उसी को ताकत देने के लिए जहाँ वहाँ जाति और धर्म को जोड़ा एक तरफ राहुल गांधी जी ने, वहीं अब भाई भाई को जोड़ने का काम हो रहा है। समाज में इतनी कटुता बढ़ गई है, इसलिए अगर देश का विकास होना है, बिहार का विकास होना है,
तो क्या राहुल गांधी दिखेंगे इस हाथ से हाथ जोड़ो यात्रा में बिहार में?
नहीं राहुल गांधी तो सर्वत्र देखेंगे, राहुल गांधी तो हम लोगों के नेता हैं, वो तो कहीं भी किसी भी कार्यक्रम में कहीं भी चले जाएंगे, उनका तो कार्यक्रम ही है उनके। और ये भारत जोड़ो यात्रा के समर्थन में ही कांग्रेस पार्टी ने ये कार्यक्रम दिया है और जो वो एक माहौल बना है देश में भारत जोड़ो कार्यक्रम के कारण, उसमें एक ताकत मिलेगी और ज़मीनी स्तर पर हाथ से हाथ जोड़ो में कांग्रेस संगठन ही मजबूत होगा और माहौल बनेगा। तो हमको लगता है कि इससे जो सामाजिक कटुता है वो धीरे धीरे समाप्त होगी।
अच्छा समीर जी, एक <clears throat> उस बात पे चर्चा करेंगे जो अभी काफ़ी इस चीज़ को लेकर चर्चा है और पिछले तीन चार दिनों से जदयू, क्योंकि आप लोग सहयोगी दल में हैं, जदयू के जो संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष upendra kushwaha इन दिनों जदयू से काफ़ी नाराज़ चल रहे हैं। बात यह भी हो रही है कि बीजेपी की तरफ जाएंगे। अब तो आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ तौर पे कह दिया है कि सीएम nitish kumar, nitish kumar की जदयू की पार्टी जब जब लड़खड़ाई है, हमने सिर्फ उनको कॉल किया है, हम हमेशा उनके साथ रहे हैं। वो अब बोल रहे हैं कि नीतीश कुमार को ये कह रहे हैं कि नीतीश कुमार अपने संतान का कसम खा के बोले और हम भी अपने संतान का कसम खा रहे हैं कि हमने ऐसा किया कि नहीं। जब जब जदयू कमजोर पड़ी upendra kushwaha उनको साथ दिया और आज ज-, नीतीश कुमार कहते हैं कि ज-, वो स्वतंत्र है कहीं भी जाने के लिए, नाराज है जदयू खेमे में।
देखिए, सबसे पहले तो हम कांग्रेस में हैं, तो उनके अंदरूनी मामले में हमको दखल नहीं देना चाहिए। यही जो हमारा धर्म है, गठबंधन का धर्म है, यही कहता है। लेकिन हम लोग जो एक नागरिक के रूप में आप हमसे बयान ले सकते हैं, जो हम लोग समझते हैं कि मुख्यमंत्री जी को upendra kushwaha जैसे लोगों से कोई मदद नहीं मिला, बल्कि upendra kushwaha पहली बार विधायक बन के आए थे, उनको इतना महत्वाकांक्षी बनाया, उसमें नीतीश बाबू का ही then है। नीतीश बाबू ने एक फर्स्ट टर्मर एमएलए को विधायक दल का नेता बना दिया, वहीं से वो पागल हो गए। तो इसमें कहीं न कहीं माननीय मुख्यमंत्री जी दोषी हैं कि जब कोई लायक व्यक्ति होता है तो उसके लिए विशेष मतलब होती है परिस्थिति, बनाया जाता है कि नहीं साहब इतना सीनियर आदमी बन गया, एमएलए हो गया तो इसको नेता बना दो। लेकिन एक यंग आदमी जिसको राजनीतिक कोई अनुभव नहीं था, उसको उन्होंने ज-, जनता दल यू का बना दिया विधायक दल का नेता। तो स्वाभाविक है जिस जो इतना बड़ा महत्वाकांक्षी हो गया है तो वो बिना पद के एक दिन ठहरेगा क्या? संसदीय बोर्ड नहीं, उनको उप मुख्यमंत्री चाहिए। सवाल है गठबंधन धर्म में मुख्य मुख्यमंत्री अगर देना होगा तो रा-, राष्ट्रीय जनता के द-, दल के बाद हम लोगों का हक बनता था, लेकिन हम लोगों ने गठबंधन धर्म का पालन करते हुए गठबंधन को मजबूत बनाने के लिए कभी इस पर नहीं बोला।
लेकिन, लेकिन वो तो वो तो ये कह रहे हैं ना कि जदयू जब भी कमजोर रही है upendra kushwaha हमेशा उनके साथ खड़े रही है, वही कॉल किए ऐसा।
नहीं नहीं, अभी तो, अभी तो दुनिया देख रही है कि उनके बयान से, उनकी गतिविधि से जदयू कमज़ोर हो रही है कि वो जदयू कमज़ोर जदयू को मजबूत करने में वो लगे हुए हैं। अभी तो स्पष्ट है कि एक भी कोई भी जो आदमी राजनीतिक सूझबूझ नहीं भी रखता होगा, साधारण भी जानकारी रखता होगा, वो यही बोलेगा कि जदयू में ये Upendra Kushwaha जी नीतीश कुमार को कमज़ोर करने में लगे हुए हैं और अपना कहीं न कहीं राजनीतिक स्वार्थ साधने के फिराक में हैं।
हम्म, तो जिस तरीके से वो एक वो ये भी बोल रहे हैं कि हम नीतीश कुमार बैठक करें और कह रहे हैं कि हमको पार्टी में हिस्सेदारी चाहिए, हिस्सा मांग रहे हैं अब पार्टी में, हम कहीं भी जाएं लेकिन हमको हिस्सा चाहिए, अब ऐसा बयान दे रहे हैं Upendra Kushwaha.
अब हिस्सा तो हम लोग तो यही समझते हैं कि उनको ज्वाइन फिर से कराया गया और सीधे संसदीय बोर्ड का चेयरमैन बना दिया गया। इससे बड़ी हिस्सेदारी क्या मिल सकती है उनको? हम उसमें ज़्यादा नहीं कुछ बोल सकते हैं कि वो क्या हिस्सा मांगते हैं, वो पार्टी का अंदरूनी मामला है। लेकिन इतना ज़रूर है कि नीतीश कुमार जी अगर उनको पार्टी में लाए और पार्लियामेंट्री बोर्ड का चेयरमैन बना दिया तो ये तो बहुत महत्वपूर्ण पद है। लेकिन उनको महत्वपूर्ण वही लगता है जिसमें कुछ हो, यानी सत्ता का सुख हो। इसमें सत्ता का सुख नहीं है, इसमें सम्मान का सुख है कि पार्लियामेंट्री बोर्ड के हम चेयरमैन हैं तो एक सम्मान मिला। तो सम्मान तो माननीय नीतीश कुमार जी ने ज़रूर दिया, लेकिन वो पद कैसा खोजते थे ये आप समझ सकते हैं खुद कि वो मंत्रिमंडल में स्थान चाहते थे ताकि उनको सुख सुविधा से लैस पद चाहिए। इस पद में उनको मज़ा नहीं आ रहा है, इसीलिए वो छटपटा रहे हैं। और
मतलब अगर Upendra Kushwaha जदयू से निकल जाते तो महागठबंधन में कोई ठेस पहुंचेगा, कमजोर होगी, क्या कोई फर्क पड़ेगा?
नहीं, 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 कहाँ है उनका वजूद जनता दल यू में जो कमज़ोर कर देंगे जनता दल यू को या महागठबंधन को? महागठबंधन निश्चित रूप से मजबूत है और जो भी समाचार पत्र में आ रहा है हम समझते हैं कि उसमें कोई दम नहीं है। अभी महागठबंधन टूटने नहीं जा रही है और जितना विवाद बताया जा रहा है मेरी समझ से, हम भी विधायक हैं, हम भी विधान पार्षद हैं, हम भी समझते हैं, हम भी आंखों से देखते हैं, तो हम लोग तो रोज़ साथ बैठते हैं, चर्चा करते हैं, तो हम लोग भी मीडिया के माध्यम से ही जानते हैं कि हम लोगों के बीच में कोई विवाद हो गया है। लेकिन जब आपस में हम लोग मिलते जुलते हैं तो कहीं ऐसा एहसास भी नहीं होता कि हम लोग में कोई खटास है। तो हम कैसे कह दें कि महागठबंधन में वो कमज़ोर कर देंगे? वैसी ताकत उनके पास नहीं है कि महागठबंधन को कमज़ोर नहीं करेंगे। हाँ, वो दूसरे दल में जाके अगर कुछ जुगाड़ अपना कर लें तो कर लें, ये हो सकता है, लेकिन यहाँ से यहाँ कुछ घाटा नहीं दे पाएंगे।
ठीक है, हमारे साथ समीर सिंह थे, तो साफ तौर पे कहा है कि Upendra Kushwaha से महागठबंधन पे कोई ना ठेस पहुंचेगा ना कुछ उस पर असर होगा। और साफ तौर पे जिस तरीके से नीतीश कुमार ही ऐसे मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने Upendra Kushwaha को साथ दिया और विधायक से अब संसदीय बोर्ड का अध्यक्ष बने, और Upendra Kushwaha के बयान से कुछ खास प्रभाव नहीं पड़ने वाला है महागठबंधन। महागठबंधन अच्छा चल रहा है और आगे भी चलेगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। सहयोगी जैकी के साथ मैं अविनाश, ek news 24 पटना।